एक सब्तंबर को पी एफ रूल्स में बड़ा बदलाव होने जा रहा है और ये जानकारी तमाम पी एफ ओल्डर्स के लिए अनिवारे है और महतव पून भी है तो इस जानकारी को द्यान से सुन लीजेगा और अगर आपने ये काम नहीं किया है तो जल्द से जल्द इस काम को कर लीजेगा जैहिंड गूर्मानिंग आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ शुबं लंगे पी एफ रूल्स में होगा बड़ा बदलाव मैंने कुछ दिन पहले आपको एक बड़ा अपडेट दिया था जिसमें ये कहा था कि डैडलाइन जो है उसे गोशित कर दिया गया है और अगर आपने पैन कार्ड जो है जा फिर आपने जो अधार कार्ड है वो लिंक नहीं किया है अपने पी एफ अकाउंट के साथ तो आपका पी एफ जो है वो आपके जो ओनर है वो रोक सकते हैं आपको पी एफ जो है वो नहीं मिलेगा ना व यह बेहद काम की खावर है और अगरे महीने जानी की कुछ ही दिन एक सप्तमबर जो है वो आ जाएगा और अगर आपने आपका जुनिवर्सल अकाउंट नंबर जानी की UAN आपके अदार कार्ड के साथ लिंक नहीं है तो आपके जो इंपलॉयर है वो आपके प्राविनेंट जिसे PF कहते हैं उसका अकाउंट में कैडिट नहीं कर सकेंगे पैसा नहीं आ पाएगा दरासल करमचारी वविश्य निदी संगठन जिसे EPFO कहा जाता है उसने EPF खातादार को जानी की EPF अकाउंट होल्डर्स को 1 सितंबर 2021 से पहले अदार को UN नंबर से लिंक करना होगा ये कहूं तो सिर्फ और सिर्फ दो दिन बागी हैं उसके बाद आप लोगों के जिन्होंने अदार कार लिंक नहीं किया होगा अपने EPF खाताओं के साथ उनका अकाउंट जो है वो सीज हो जाएगा उनके अकाउंट में कैडिट जो है PF नहीं होगा प्रेमेंट फंड नहीं तो उन लोगों को किसी भी परकार की मुश्किल का सामना ना करना पड़े इस वज़ास से इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा बाकी तमाव अपडेट के लिए बने रहे हैं बाहू एक्सपेस पर आज का दिन खास है क्या कोई नहीं गाडिलाइन्स आएंगी क्या सरकार को कोई नहीं बदलाब करेगी जैसे ही कोई निया आडर आएगा मैं आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचाने का प्रयास करूंगा बाकी तमाव इडिस के लिए बने रहे हैं बाहू एक्सपेस पर जाहिन